Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे PENNAR INDUSTRIES के बारे में। पहले देखेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स, फिर आएंगे चार्ट्स की तरफ और वहां डिसाइड करते हैं कि बाइंग करनी चाहिए कि नहीं, और बाइंग करनी है तो टारगेट क्या लेंगे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे वहाँ पे चार्ट्स पे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम क्षितिज राय है और आप लोग देख रहे हो Finance With Rai. Channel पे पहली बार आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो के एंड तक अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो उसको लाइक भी जरूर दे देना। तो यहाँ पे देखें कंपनी के अगर हम लोग प्रोडक्ट्स के बारे में देखें तो कंपनी जो प्रोडक्ट्स बनाती है वो सारों सो सारे के सारे जो है उसका रॉ मटेरियल स्टील होता है। तो फिर से एक ऐसी कंपनी है जिसकी कम, जिसका रॉ मटेरियल एक कमोडिटी है। तो कमोडिटी जब किसी बिजनेस का रॉ मटेरियल बन जाता है तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे मार्जिन कम हो जाती है। तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन देखोगे तो एक परसेंट है। अभी कल भी कोई कंपनी डिस्कस कर रहे थे हम लोग जहाँ पे उसका रॉ मटेरियल कमोडिटी था, उस कंपनी का नाम था अग्रवाल इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन, रोड्स बनाने का काम करती है। तो जब कमोडिटी बनती है ना किसी का रॉ मटेरियल, तो वहाँ पे इवेंचुअली आप लोग देखोगे तो नेट प्रॉफिट मार्जिन अपने आप कम हो जाता है। अब यहाँ पे इसके प्रोडक्ट देखोगे तो हज़ार से भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स हैं इनके पास। कुछ अगर बड़े एग्जाम्पल देखा जाए तो कोल्ड रोड स्टील स्ट्रिप्स हैं, प्रेसिजन ट्यूब्स और रेलवे प्रेस रिलीज वैगन्स, मतलब जो कोचेज होते हैं रेलवेज के, वो सब बनाती है। और कंपनी का अगर क्लाइंट्स को देखा जाए तो कुछ अच्छे और बड़े क्लाइंट्स हैं। और ये सब जब क्लाइंट्स मतलब कंपनी के अच्छे होते हैं ना तो यूजुअली हम कंसिडर करते हैं कि कंपनी का बिजनेस अच्छा होगा, क्योंकि वहाँ पे रेनाउंड और ऐसे क्लाइ-, ऐसे क्लाइंट्स हैं इनके जो अपने कस्टमर्स का ध्यान रखते हैं। जैसे टाटा मोटर्स हो गई और एल एन टी है, अशोक लेलैंड है, अल्ट्राटेक सीमेंट, डॉक्टर रेड्डी। तो ये सारी जो कंपनियां हैं, रिलायंस रिटेल वगैरह, ये अपने कस्टमर्स का ध्यान रखती हैं, तो ये अच्छे ही प्रोडक्ट खरीदेंगे ऐसा हम अज्यूम करते हैं। और इसके हिसाब से अगर हम लोग देखा जाए तो कंपनी एक हम लोग कहेंगे कि अच्छी कंपनी है। तो और आएंगे नीचे, अब देखते हैं स्टॉक के थोड़े बहुत हम लोग एक बार नंबर्स देख लेते हैं। स्टॉक की पीई देखी जाए तो यहाँ पे थोड़ी सी ठीक ठाक है, मतलब ऑलमोस्ट कह सकते हो एवरेज है या on par with industry PE बराबर बराबर है। करंट वैल्यू और बुक प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और से बट इसकी वैल्यूएशन देखा जाए तो इसकी जो सेल्स है उस हिसाब से ये ठीक ठाक है, मतलब जिस हिसाब से सेल्स बढ़ रही है उस हिसाब से वैल्यूएशन भी कंपनी की ठीक है। हम ये नहीं कहेंगे कि सस्ती है। यूजुअली सस्ती तब होती है जब इसकी सेल्स आप लोग कहो दस पंद्रह परसेंट से बढ़ रही है तब। Return on capital employed, return on equity देखो कंपनी की तो एवरेज है, बहुत ज़्यादा नहीं है, पंद्रह परसेंट के ऊपर ही होता दोनों तो ज़्यादा अच्छी बात होती है यहाँ पे। अब और नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा है company is expected to give, give good quarter, कुछ खास बात नहीं लिखी यहाँ पे। और डेट और रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी की डेट ज़्यादा है कंपेयर टू रिजर्व्स। नीचे आएंगे प्रॉफिट एंड लॉस में तो सेल्स में आप लोग देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा सेल्स नहीं बढ़ी है, जो बट, जो बट जो बिजनेस है उसमें देखा जाए तो वो थोड़ा सा क्या होगा कि स्टेबल है। तो ऐसी कंपनीज में हम जब भी कहते हैं कि ऐसे कंपनीज में इन्वेस्ट करने से अच्छा है स्विंग ट्रेड्स वगैरह मिल रहे हो तो वो लो ट्रेड लेके निकल जाओ यहाँ से, क्योंकि ऐसा कुछ कंपनी में खास हो ही नहीं रहा है कि हम वहाँ पे लंबे समय तक के लिए बैठें और फिर हम इंतज़ार करें कि आज नहीं रिटर्न मिला है तो कल मिलेगा। तो ऐसी कुछ एक्साइटिंग काम नहीं कर रही है यहाँ पे कंपनी। और मार्जिन देखोगे तो थोड़ी सी यहाँ पे कमी रहती है और रिसेंट टाइम्स पे देखोगे तो यहाँ पे वॉल्यूम इनकी मार्जिन और कम हुई है। तो एक चीज़ आपको एक और बताते हैं आज, जब मार्जिन कंपनी की लगातार कम होती है और उसके अगेंस्ट सेल्स बढ़ती है तो आप लोग ये चीज़ मान सकते हो कि कस्टमर जो है इसके या तो क्लाइंट जो है वो बाय इससे सामान तभी कर रहे हैं जब ये सस्ते दाम पे बिक रहा है। अगर ये अपने पीयर्स के बराबर सामान बेचता तो जो इनके क्लाइंट्स हैं वो शायद इनसे सामान ना खरीदते। तो एक तरह से ये तभी होता है जब इंडस्ट्री में और भी सारे प्लेयर्स होते हैं। तो ये सारे सिग्नल्स हैं, इन सारे सिग्नल्स को मिलने के बाद आप इसके अंदर और डीप एनालिसिस कर सकते हो खुद से। अब और नीचे आया नेट प्रॉफिट वाइज देखा जाए तो नेट प्रॉफिट वाइज देखोगे तो यहाँ पे प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मार्जिन कम हो रहे हैं सेल्स बढ़ने के बावजूद। तो इसी हिसाब से मार्जिन इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर 4-5% भी कम हो रहा है और सेल्स अगर डबल हो गई है तो कभी-कभी होता है कि नेट प्रॉफिट फिर अल्टीमेटली नहीं बढ़ता है। तो इन सारी चीज़ों को आप लोगों को देखना चाहिए, कभी-कभी बेवकूफ़ बनाने के लिए भी किया जाता है ये सब का। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखी जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 3% से बढ़ी है 2020 से। एफ I S की होल्डिंग कम हो गई है यहाँ पे 6% से और डी I S ने पूरी तरह से एग्जिट ले लिया है। मेजर स्टेक होल्डिंग जो है वो पब्लिक के पास है। अब आते हैं चार्ट्स पे। तो चार्ट्स पे आते तो हम लोगों ने डिस्कस किया था इन वाले लेवल्स पे कंपनी जब breakout दी थी, टारगेट से वाले लेवल के लिए तो टारगेट देखो यहाँ पे तो हिट कर चुका है। अब इसके ऊपर बहुत ज़्यादा लंबा टारगेट हम एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, लेकिन अगर आपको छोटी ट्रेड लेनी है 15% तक की तो वो आप लोग ले सकते हैं क्योंकि ऑल टाइम हाई पे है। जब कंपनी ऑल टाइम हाई पे जब स्टॉक पहुंच जाता है तो यूजुअली उसके ब्रेक करने के बाद 10 से 15% बहुत ही ईजिली मूव कर जाता है। तो यहाँ पे बस आपको वही काम करना है, 10 से 15% लेना है, थोड़ा वॉल्यूम स्टॉक खरीदेगा। और एक चीज़ और कि यहाँ पे स्टॉप लॉस छोटा रखना पड़ेगा। अगर स्टॉप लॉस 5% से ज़्यादा मिल रहा है तब तो कुछ फ़ायदा ही नहीं है। जब तक वन इस टू टू की ट्रेड ना मिले ऐसे सिचुएशन में तब तक ट्रेड लेना बेकार है। अगर यहाँ से कल हम लोग को breakout मिलता है तो यहाँ पे लेंगे हम लोग स्टॉप लॉस 10 से 15% तक का टारगेट लेंगे और फिर वहाँ से लेके एग्जिट कर जाएंगे, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स ऐसे बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं है और इंस्टीट्यूशंस आप लोग देख रहे हो वैसे भी एग्जिट कर ही रही है। बाइंग किए हैं प्रमोटर्स बट बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता ऐसे ऐसे सिचुएशंस में जब प्रमोटर्स बाय कर रहे हो, इंस्टीट्यूशन एग्जिट कर रहे हो और अल्टीमेटली फिर पब्लिक की होल्डिंग बढ़ रही हो, तो बहुत ज़्यादा फायदा नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पे ऑल्दो पुल बैक लेके ऊपर जाए तो दोबारा बेटर, ज़्यादा बेटर होगा हम लोग के लिए, तब यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा आसानी होगी और कह सकते हो कि फिर ज़्यादा ऊपर जा सकता है। लेकिन ठीक है, 10 से 15% ईजी टारगेट लेके हम लोग निकल जाएंगे। ऑल्दो अगर हमसे पूछोगे इसके अंदर हम ट्रेड ले रहे हैं कि नहीं, तो मेरा जवाब है नहीं, क्योंकि यूजुअली हम बॉटम पे खरीदना पसंद करते हैं ना कि हाई पे। हाई पे बहुत कम ही स्टॉक्स खरीदते हैं और जो स्टॉक्स खरीदते हैं या तो उसके अंदर फंडामेंटल्स अच्छे होते हैं या कुछ एक्साइटिंग काम कर रही होती है। बट यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी अपने सामान सस्ता करके बेच रही है तो वो हमें बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं लगता है। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.